नमस्कार, Northeast Live की इस विशेष श्रृंखला विश्लेषण में आपका स्वागत है। आपके साथ मैं हूं Kankana Goswami. आज विश्व हिंदी दिवस है। पूरे देश को एक सूत्र ने एक सूत्र में बांधने वाली ये भाषा है और सैकड़ों बोलियों और भाषाओं वाले इस देश में हिंदी का स्थान अद्वितीय है। और जिस तरह से मैंने कहा कि पूरे देश को एक सूत्र में बांधने वाली ये जो हिंदी है, ये केवल एक भाषा ही नहीं बल्कि भारतवर्ष में, हिंदुस्तान में, हिंदुस्तान की सभ्यता, संस्कृति और जनमानस की भावनाओं को दर्शाने वाली दर्पण माना जाता है। आज विश्व हिंदी दिवस के इस पावन अवसर पर हम हिंदी भाषा का महत्व के साथ ही साथ इस दिन की महत्व को भी जानने की कोशिश करेंगे। हमारे साथ एक खास पैनल हमारे साथ जुड़े हुए हैं। हम पहले इस पैनल से आपका परिचय करवा दें। बद्रीनाथ यादव जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, उपनिदेशक है भारत सरकार के राजभाषा विभाग के director, department of official language, government of India. मोहन कोईराला जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, वरिष्ठ साहित्यकार है, पत्रकार है, लेखक है, आपका बहुत बहुत स्वागत है। अजयेंद्र त्रिवेदी जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, राजभाषा अधिकारी हैं, आपका बहुत बहुत स्वागत है। और रविशंकर रवि जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, वरिष्ठ पत्रकार है और सामाजिक राजनीतिक विश्लेषक है, आपका बहुत बहुत स्वागत है। हम इस मंच पर आज विश्व हिंदी दिवस, इस दिन की महत्व के बारे में हम विश्लेषण करना चाहते हैं। सबसे पहले रविशंकर रवि जी आपसे लेंगे एक इंट्रोडक्टरी कमेंट। आज इस दिन में, इस पावन अवसर में आप क्या कहेंगे, जिस तरह से भारतवर्ष की इतिहास से, स्वाधीनता दिवस से लेके भारत की संस्कृति और सभ्यता को दर्शाते हुए हिंदी भाषा आज विश्व मंच पर हिंदी भाषा भाषा ने अपनी जो पहचान बनाई है, क्या कहेंगे आप?
मंच पर। निश्चित रूप से ये बहुत ही गौरव की बात है कि विश्व हिंदी दिवस के मौके पर हम लोग आज बातचीत कर रहे हैं और आपके इस चैनल के माध्यम से आ, मैं सभी दर्शकों को बधाई देना चाहता हूँ। यह हिंदी वैसे अनौपचारिक रूप से भारत के बाहर कई देशों में सदियों से बोली जाती रही है, चाहे वो नेपाल की बात हो, फीजू फीजी की बात हो, मॉरिशस की बात हो, कई विदेश कई ऐसे देश हैं जहाँ पर हिंदी बोली जाती है और भारत के अलावा फीजी एक ऐसा देश है जहाँ पर हिंदी एक आधिकारिक भाषा का दर्जा हिंदी को प्राप्त है।
जी।
और यह स्थिति इसलिए भी भारत सरकार ने लगातार इस बात का प्रयास किया कि हिंदी को कैसे विश्व के अन्य देशों तक पहुंचाया जा सके और हिंदी को संयुक्त राष्ट्र संघ की भाषा बनाई जा सके।
जी।
उस दिशा में प्रयास हुए और इसीलिए भारत सरकार की पहल पर हर चार साल में विश्व हिंदी सम्मेलन का आयोजन विभिन्न देशों में किया जाता है। कभी भारत में, कभी सूरीनाम में हुआ है, अमेरिका में हुआ है, पिछला सम्मेलन मॉरिशस में हुआ है। और इसी मकसद को ध्यान में रखकर विश्व मंच पर हिंदी की पहचान और पकड़ को बढ़ाने के लिए ही भारत सरकार ने और भारत सरकार की पहल पर मॉरिशस में विश्व हिंदी सचिवालय की स्थापना की गई, जहां से पूरे विश्व में हिंदी का जहां जो भी कामकाज हो रहा है उसमें मदद दी मदद की जा रही है और दिशा निर्देश दिए जा रहे हैं।
जी। जी बिल्कुल, बहुत बहुत धन्यवाद। आपसे इंट्रोडक्टरी कमेंट हमने लिया। हम आगे बढ़ेंगे। बद्री यादव जी, आपसे शुरुआत करेंगे। एक प्रारंभिक प्रतिक्रिया, इंट्रोडक्टरी कमेंट। आज एक पावन अवसर है विश्व हिंदी दिवस। इस दिन में हम हिंदी दिवस की महत्व के बारे में और इसकी इतिहास के बारे में भी जानना चाहेंगे, क्योंकि जिस तरह से हम सब जानते हैं कि आज़ादी की आंदोलन से लेके भारत की सांस्कृतिक विरासत को दर्शाने में हिंदी का एक बहुत बड़ा योगदान रहा है और एक तरह से कहा जा सकता है कि अखंड भारतवर्ष की नींव रखने में हिंदी भाषा का योगदान रहा है। तो आपसे जानने की कोशिश करेंगे कि विश्व हिंदी दिवस, इस दिन का महत्व और इतिहास।
सबसे पहले तो मैं पूरे देशवासियों को विश्व हिंदी दिवस की शुभकामना देता हूँ। और विश्व हिंदी दिवस मॉरिशस और भारत सरकार के समझौता के तहत शुरू हुआ। सबसे पहले 1975 में पहला विश्व हिंदी सम्मेलन हुआ, जिसका उद्घाटन तत्कालीन प्रधानमंत्री माननीय मनमोहन सिंह ने किया था। विश्व हिंदी दिवस मनाने का मुख्य उद्देश्य यह है कि हमारे देश के साथ साथ विश्व के तमाम देशों में, यानी विश्व स्तर पर या अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर हिंदी की ख्याति स्थापित करना है, हिंदी के उन्नयन को बढ़ावा देना है, हिंदी का प्रसार बढ़ाना है। आज हमारे देश के अलावा विश्व के अनेक देशों में वहाँ के विद्यालयों, महाविद्यालयों, विश्वविद्यालयों में हिंदी का पठन पाठन होता है।
जी।
सबसे पहले हम ये बता सकते हैं कि हिंदी का मतलब हिंदुस्तान, हिंद का मतलब पूरे हिंद देश का वासी, चाहे वह Nagaland का हो, Assam का हो, खासी हो, तमिलनाडु का हो, या फिर केरला का हो या मध्य भारत का हो। हिंदी का मतलब अखिल भारतीय, पूरे भारतवर्ष का मतलब हुआ। और आज हिंदी पूरे देश में अपना स्थान बना लिया है। आप जानते हैं हमारे देश को आज़ादी मिली, आज़ादी के बाद 1950 में जब हमारा संविधान बना, उस समय संविधान के आर्टिकल 343(1) के अनुसार यह व्यवस्था की गई कि देवनागरी लिपि में लिखी हिंदी संघ की राजभाषा होगी।
जी।
और आर्टिकल 343(2 में टू में यह व्यवस्था किया गया कि संविधान लागू होने से, यानी 1950 से 15 वर्ष यानी 1965 तक जिस भाषा का पहले प्रयोग हो रहा था, यानी अंग्रेजी का, तो हिंदी के साथ साथ अंग्रेजी का प्रयोग जारी रहेगा। आज हिंदी पूरे हिंदुस्तान में, मुख्य रूप से हिंदी भाषी प्रदेशों में जो क क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं, वहाँ के राज्य सरकार की भी प्रधान भाषा है, वहाँ के राज्य सरकार की राजभाषा है, पूरे देश में केंद्र सरकार की राजभाषा है और हमारे देश के अलावा विश्व में भी, जैसा कि अभी रवि साहब ने बताया कि विश्व हिंदी दिवस का आयोजन होता है और इसके लिए विश्व हिंद विश्व हिंदी संगठन की स्थापना मॉरिशस में की गई है।
जी।
मॉरिशस में मोको एक गांव है, वहाँ पर विश्व हिंदी संगठन की स्थापना की गई है। उसमें दो कमेटियाँ हैं, दोनों समय समय पर बैठकों का आयोजन करती हैं कि किस तरह से हिंदी को विश्व स्तर पर बढ़ावा देना है, किस तरह से हिंदी का प्रसार करना है।
जी।
इस तरह से वहाँ पर बैठकों का आयोजन होता है। और हमारे देश के माननीय प्रधानमंत्री, पूर्व विदेश मंत्री माननीय श्री सुषमा स्वराज जी, काफ़ी उन्होंने विश्व विदेशों में जा जा करके हिंदी के परचम को लहराया। और यूँ कहा जा सकता है कि हमारे देश से आज जबकि साइंस टेक्नोलॉजी का युग है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का युग है, पूरा देश क्या पूरा विश्व डिजिटलाइजेशन हो गया है, ऐसे में हमारे देश के अलावा विश्व में ग्लोबलाइजेशन का युग आ गया है। एक देश से दूसरे देश में जाने के लिए।
तो ऐसे में हिंदी ने पूरे विश्व ने विश्व में अपनी छाप छोड़ी है, ये आप कहना चाहते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद, आपकी प्रारंभिक प्रतिक्रिया आपने हमने आप आपसे ली। मोहन कोईराला जी, हम आपकी ओर रुख करना चाहते हैं। आज जिस तरह से बद्री यादव जी ने कहा कि हिंदी ने दुनिया, अब तो हिंदी दुनिया की चौथी सबसे ज़्यादा बोलने वाली भाषा भी बन गई है, और इसी के साथ हिंदी को जिस तरह से इन्होंने कहा कि राजभाषा, आज़ादी के बाद हिंदी को राजभाषा का मर्यादा भी मिला, लेकिन प्रश्न ये सवाल ये उठता है कि उत्तर पूर्वी भारत में, दक्षिण भारत में हिंदी का प्रचार प्रसार और हिंदी का जो उपयोग है वो कितना आगे बढ़ा, आप क्या कहेंगे?
देखिए मैडम, उत्तर पूर्वी भारत की जहाँ तक बात है, हिंदी का प्रचार प्रसार काफ़ी ज़ोर से हुआ है, क्योंकि मुझे अपने अनुभव से मैं कह सकता हूँ, आज से तीस साल पहले जब मैं स्टूडेंट था तब हिंदी में ऐसा कुछ नहीं होता था।
जी।
गुवाहाटी में जब मैं पढ़ रहा था तो एक जागृत नामक पत्रिका निकलती थी, जिसमें हम लोग अपनी रचनाएं देने के लिए फैंसी बाज़ार तक पहुंचते थे। और आज तीस साल बाद जब मुड़कर देखते हैं तो जागृत तो क्या, यहाँ पर चार चार हिंदी दैनिक और चैनल्स वगैरह भी निकल गए हैं। यानी कि उससे ये पता चलता है कि हिंदी का जो प्रचार प्रसार है काफ़ी बड़ा है। जहाँ तक एकेडमिक प्रचार प्रसार की बात है, जब हम लोग स्टूडेंट थे तो कुछ चुनिंदे कॉलेज में ही हिंदी की पढ़ाने की व्यवस्था होती थी। और आज जब तीस साल बाद लौट कर देखते हैं कि, कि केवल कामरूप ही नहीं बल्कि Assam के बत्तीस ज़िलों के लगभग सभी कॉलेजों में हिंदी के पठन पाठन की व्यवस्था हो गई है और वहाँ लेक्चरर्स हैं, व्याख्याताएँ हैं और स्टूडेंट की संख्या भी काफ़ी बढ़ गई है। और हमारे गुवाहाटी विश्वविद्यालय में जब हम लोग पढ़ रहे थे तो 21 लोग सबसे पहले प्रीवियस में एडमिट हुए थे। आज वहाँ सीट नहीं मिलते क्योंकि आज वहाँ पर आपको परीक्षा पास करने के बाद फिर से एंट्रेंस परीक्षा पास करनी होती है, उसके बाद ही आपको 50 सीट में से कुछ सीट मिल सकते हैं। और बहुत सारे विद्यार्थी ऐसे हैं वहाँ सीट न मिलने के कारण वो दूसरी जगह में जाकर पढ़ते हैं। तो ये जो समय है, आज़ादी के बाद से अगर देखा जाए तो हिंदी में काफ़ी बढ़ोतरी हो गई है और उसका प्रचार प्रसार भी काफ़ी बड़ा है। अब हम लोग संस्कृति और साहित्य में भी देखते हैं कि हिंदी में किसने कितना लिखा, उस समय में जितना लिखा गया है आज उसका कम से कम तिगुना ज़्यादा है। तो लेखकों की संख्या, कवियों की संख्या ये भी बढ़ रहे हैं।
जी।
और प्रचार प्रसार की दृष्टि से देखें तो हिंदी सामान्य लोग भी अब बोलने लग गए हैं पूर्वोत्तर में। हम Nagaland में जाते हैं, हम त्रिपुरा में जाते हैं, ये Meghalaya में जाते हैं, जहाँ ब्रोकन हिंदी चल जाती है।
जी।
तो इस तरह से हिंदी परिनिष्ठित हिंदी तो वहाँ नहीं है, लेकिन ब्रोकन हिंदी से कामकाज चलाया जा सकता है।
जी, लेकिन मेन स्ट्रीम हिंदी और उसके साथ कोलोकियल एक्सेंट थोड़ा सा रहता है।
जी, लोकल एक्सेंट रहता है, लेकिन फिर भी वो हिंदी ही है।
जी।
लोग यहाँ के लोकल एक्सेंट से तो बात करेंगे ही, और क्योंकि उनको पूरी तरह से वो उनकी मातृभाषा नहीं होती है, लेकिन प्रचार प्रसार की दृष्टि से जाया जाए तो Nagaland के गांव में भी ब्रोकन हिंदी चल रही है। तो ये गौरव की बात है कि हिंदी पिछले तीस सालों में या चालीस सालों में काफ़ी आगे बढ़ी है नॉर्थ ईस्ट में, और उम्मीद लगाया जा सकता है कि हिंदी और भी आगे बढ़ेगी।
जी, त्रिवेदी साहब, आपके वक्तव्य के साथ सामंजस्य बनाते हुए, कोईराला साहब आपके वक्तव्य के साथ सामंजस्य बनाते हुए मैं त्रिवेदी साहब आपके ओर रुख करना चाहूँगी। आपसे एक प्रतिक्रिया लेंगे, जिस तरह से त्रिवेदी जी ने कहा है कि अरुणाचल में या Nagaland में या उत्तर पूर्वी भारत के दूसरे प्रांतों में ब्रोकन हिंदी या फिर main stream Hindi with colloquial accent थोड़ा सा बोला जाता है, लेकिन इस पर आप क्या कहेंगे कि दक्षिण भारत के ओर या फिर उत्तर पूर्वी भारत की कुछ क्षेत्रों में, जैसे कि Mizoram हो गया, Manipur हो गया, अरुणाचल अरुणाचल में तो खैर हिंदी बोला जाता है और अरुणाचल स्ट्रैटेजिकली एक इम्पॉर्टेंट राज्य है, बॉर्डर राज्य है, तो उस हिसाब से भारतवर्ष को दर्शाते हुए और भारतवर्ष की इंटीग्रिटी और कंसोलिडेशन को बनाते हुए हिंदी वहाँ पे बोला जाता है। लेकिन Manipur, Mizoram और Nagaland में और दक्षिण भारत में क्या लगता है आपको, कहीं ना कहीं मेन स्ट्रीम हिंदी के विरुद्ध एक विरोधाभास सा है, क्या लगता है आपको?
शुरू करते हैं विरोधाभास से ही।
जी।
हिंदी अपने आप में एक विरोधाभास की भाषा रही है। स्वयं इसका नाम जो है हिंदी, ये स्वयं हिंदी बोलने और लिखने वालों ने नहीं दिया है। और विरोधाभास कहाँ नहीं है? क्या हम अपने घर में ये विरोधाभास नहीं देखते? क्या हमारे घर में अलग-अलग लोगों की बोली के का स्तर अलग-अलग नहीं है? तो वो रहेगा। हमें ये देखना है कि इस विरोधाभास को हिंदी किस तरह पाट रही है। आप ज़रा गंभीरता से किसी भी दिन रात को बैठें और पांच सात ऐसे चैनल देखें जिसमें बातचीत हो रही है हमारी तरह, अंग्रेजी में, हिंदी में नहीं।
जी। जी।
और आप निश्चित रूप से ये देखेंगी कि हर कार्यक्रम में हर वक्ता नहीं तो अधिकांश वक्ता अपनी अंग्रेजी की बात को सिद्ध करने के लिए हिंदी के वाक्यों का प्रयोग करता हुआ मिलेगा।
जी।
मैं कल ही एक पुरानी भाषण सुन रहा था जो चेन्नई में दे रहे थे, अरुण शौरी से साक्षात ले रहे थे, हाल में जो संपादक थे शेखर गुप्ता साहब, और हमें आश्चर्य हो रहा था कि उन दोनों की बातचीत चेन्नई में हो रही है लेकिन हिंदी के वाक्य जुमले लगातार प्रयुक्त हो रहे हैं। तो ये रहेगा क्योंकि हिंदी प्रचार प्रसार का जो मूल मंत्र है वो प्रेरणा और प्रोत्साहन का मंत्र है। उसमें किसी भी तरह के प्रलोभन का कहीं कोई अवकाश नहीं है। हिंदी की बात जब हम करते हैं तो हिंदी के साथ जो स्वभाव रूप से जुड़ी हुई बात है, और हिंदी आपको जब कुछ देती है उसके पहले आपसे हिंदी बहुत कुछ ले लेती है। एक उदाहरण से इसको हम समझेंगे।
जी।
कल ही कुछ हमारे कुछ मित्र कह रहे थे जो जाएंगे माजुली, और माजुली के बारे में वो कुछ बताना चाहते थे। आप विश्वास करेंगी कि उन्नीस सौ बानवे में मैंने सत, देवेंद्र सत्यार्थी का एक उपन्यास पढ़ा था ब्रह्मपुत्र, और उस ब्रह्मपुत्र उपन्यास को पढ़ने के बाद बिना गए मैं दिसांगमुख घाट, निमाती घाट और वहाँ से चलने वाली फेरी, और वही नहीं असमिया में बोले जाने वाले अनेक ऐसे मुहावरे सुने, जिसका एक मुहावरा मुझे अभी भी याद है कि असमिया का एक पुराना मुहावरा है कि जिस लड़की को बुनने नहीं आएगा और जिस लड़के को मछली मारने नहीं आएगा उसकी शादी नहीं होगी। तो हिंदी जब काम करती है तो पहले ग्रहण करती है, और ग्रहण करने के बाद वो कुछ आदान प्रदान करने का प्रयास, ऐसा हिंदी प्रचारकों ने ही नहीं किया है, तमाम लोगों ने किया है। तो मुझे ऐसा नहीं लगता कि कोई विरोधाभास है, ये हिंदी की अपनी शैली है। धन्यवाद।
दक्षिण भारत को लेकर आप क्या कहेंगे?
दक्षिण भारत में तमिलनाडु, हम्म, तमिलनाडु में एक राजनीतिक मंच बना हुआ है जिसका पूरा का पूरा अस्तित्व टिका है हिंदी विरोध पर।
थोड़ा सा कहीं कुछ जी, तमिलनाडु खास तौर जी।
लेकिन आंकड़े ये बताते हैं, और हमारे जो राजभाषा से जुड़े लोग हैं वो इस बात को बताते हैं कि सबसे ज़्यादा परीक्षाएं हिंदी में जो लोग दे रहे हैं राज्यों में, हिंदीतर भाषा भाषी राज्यों में, वो तमिलनाडु से ही हैं।
जी। जी। जी।
और एक और जानकर आपको आश्चर्य होगा कि तमिलनाडु में सारा विरोध है, लेकिन तमिलनाडु में जो राष्ट्रभाषा प्रचार समितियां काम कर रही हैं उनके काम को लेकर कोई विरोध नहीं है। और हाल में एक बहुत उत्तेजक बात आई है जो विवादास्पद भी कही जा सकती है। एक लड़की ने वहाँ की शिक्षा मंत्री को पत्र लिखा है, देखिए मैं उसका नाम अभी भूल रहा हूँ, आप चैनल वो मीडिया में उपलब्ध है, और उसने ये बताया है वहाँ के शिक्षा मंत्री को कि किस प्रकार हमारे पड़ोसी राज्यों में जहाँ हिंदी पर इतना प्रतिबंध नहीं है, वहाँ के लोग राष्ट्रीय स्तर की परीक्षाओं में, जी का उसने नाम लिया है, इंजीनियरिंग परीक्षाओं में अच्छा कर रहे हैं और आप हमें उससे वंचित कर रहे हैं।
जी।
तो एक नया तूफान वहाँ भी खड़ा हुआ है।
जी। जी, बहुत बहुत धन्यवाद इस महत्वपूर्ण टिप्पणी के लिए। रविशंकर रवि जी आपके ओर रुख करेंगे। जिस तरह से इंग्लिश यानी कि अंग्रेजी और हिंदी भाषा के बीच कहीं ना कहीं एक कंपटीशन सा रहा है, भारतवर्ष में भी दोनों ही ऑफिशियल लैंग्वेज है, राजभाषा है, तो जनमानस में एक कहीं ना कहीं एक मानसिकता भी है, ख़ासतौर से उत्तर पूर्वी भारत में भी कहीं ना कहीं ये रहा है। आ, हमको भी कहीं कभी ना कभी ना कभी तो आ, इसके साथ आ, एक कोलिजन सा होता है कि इंग्लिश भाषा जो है वो बहुत ज़्यादा ग्लैमरस सी भाषा है, तो हिंदी को लेके थोड़ा सा रिजर्वेशन या फिर उत्तर पूर्वी भारत में क्योंकि mother language, mother tongue language, colloquial भाषा और डायलेक्ट कई सारे हैं, तो हिंदी भाषा को लेके कहीं ना कहीं कुछ क्षेत्रों में रिजर्वेशन है। लेकिन बात यह है कि अबू धाबी जैसे प्रांतों में भी 2011 में हिंदी को अबू धाबी की संसद में तृतीय भाषा का दर्जा, यानी कि अंग्रेजी और अरब भाषा के अलावा तृतीय भाषा, थर्ड इंपॉर्टेंट लैंग्वेज का दर्जा मिला है। तो उस हिसाब से क्या कहेंगे, ये जो घमासान युद्ध चलता रहता है कि अंग्रेजी भाषा ज़्यादा ग्लैमरस है या फिर अंग्रेजी पढ़ना ज़्यादा ग्लैमरस है, उसके तुलना में हिंदी भाषा को कहीं ना कहीं एक रीजनल लैंग्वेज के तौर पे देखा जाता है, क्या कहेंगे, किस तरह से विश्लेषण करेंगे?
देखिए, सबसे पहले तो मैं वहाँ से चीज़ों को पकड़ता हूँ जहाँ से त्रिवेदी जी ने छोड़ा है, ये दक्षिण में। ये दरअसल उसको उसमें राजनीति को जोड़कर चीज़ों को कहीं ना कहीं गलत ढंग से पेश किया गया। हिंदी का का सब जो स्वभाव है वो हिंदी कभी भी किसी भाषा के ऊपर अधिकार नहीं जमाती है, चढ़ाई नहीं करती है, अतिक्रमण नहीं करती है, बल्कि उस भाषा के शब्दों को ग्रहण करती है, जो त्रिवेदी जी बता रहे थे। आप देख लीजिए, यहाँ भी अखबारों में भी देख लीजिए कि जो असमिया भाषा के बहुत ही प्रचलित शब्द हैं वो यहाँ के हिंदी अखबारों के की सुर्खियां बन रही हैं। खिलंजिया शब्द यहाँ के अखबारों का लीड बनता है।
जी। जी।
तो हिंदी, हाँ, तो ये हिंदी का ये स्वभाव है कि वो क्षेत्रीय भाषाओं के साथ हमेशा समन्वय लगाकर चलती है।
एक इंक्लूसिव सा अप्रोच है। जी।
कभी भी वो क्षेत्रीय भाषा के अस्तित्व पर सवाल नहीं खड़ा करती। जो सवाल आज सारी भारतीय भाषाओं को जो संकट है वो अंग्रेजी की वजह से है। अब यहाँ तक कि असमिया भाषा की स्थिति देखिए आज Assam में कि किस तरह से अंग्रेजी के प्रभाव की वजह से जो असमिया स्कूल के बच्चे हैं उनकी स्थिति और किस तरह से अंग्रेजी स्कूलों के प्रति अभिभावकों का जो आग्रह है और जो असमिया भाषी स्कूल के जो बच्चे हैं उनको किस नज़र से देखा जाता है। ये अलग बात है कि अब कुछ ऐसे अच्छे विद्यालय आए हैं जहाँ पर लोग असमिया मातृभा असमिया माध्यम में बच्चे को पढ़ाना गर्व की बात समझते हैं। तो मेरे कहने का मतलब यह है कि एक कहीं ना कहीं एक दिमाग में आई। आज देख लीजिए, आज से 20 साल पहले कितने प्राइवेट इंस्टीट्यूशन थे, कितने शैक्षणिक ऐसे संस्थान थे, सब तो सरकारी स्कूल में थे, सारे लोग सरकारी स्कूल से पढ़ के निकले। आज जो जितने डॉक्टर इंजीनियर हैं, अगर आप 20 साल पहले की बात करें तो सारे लोग सरकारी स्कूल से पढ़कर निकले हैं और उन्होंने बेहतर किया। मेरे कहने का मतलब यह है कि अगर आप मातृभाषा में अपनी पढ़ाई करते हैं तो इसका मतलब ये नहीं है कि जो अंतर्राष्ट्रीय जो या राष्ट्रीय स्तर की जो प्रतियोगिताएं हैं उसमें आप पिछड़ जाएंगे। चूँकि आज के समय में अंग्रेजी सीखना भी हमारे लिए ज़रूरी हो गया है, चूँकि जो शिक्षा का जो मॉडल है हमारे सामने में, तकनीकी शिक्षा का हायर एजुकेशन में, तो इसका मतलब यह नहीं है कि आ, हम अपनी मातृभाषा को बिना जाने हम बहुत अच्छी अंग्रेजी जान जाएंगे। मुझे ये लगता है कि हिंदी भाषी ही नहीं, हर मातृभाषा जिनकी है, सबसे पहले उनको अपनी मातृभाषा में अपने आप को ठोस करना चाहिए, पूरी तरह से सीखना चाहिए। और अगर आपने अपनी मातृभाषा को अच्छी तरह से ग्रहण कर लिया है तो देश और दुनिया की किसी भी भाषा को सीखने में आपको कोई परेशानी नहीं होगी। मैंने हिंदी माध्यम के से अपनी पूरी पढ़ाई की, यहाँ तक कि स्नातक तक मैंने हिंदी भाषा में पढ़ाई की, लेकिन मुझे अंग्रेजी में काम करने या अंग्रेजी की मदद लेने में मुझे तो कोई दिक्कत नहीं हुई। मैं तो मैंने अंग्रेजी सीखी, जो मेरी ज़रूरत की जितनी बार अंग्रेजी है वो मैं जानता हूँ। तो ये एक दिमाग में आ गया कि बचपन से ही उनको अंग्रेजी की तरफ फेंको ताकि उनका अच्छा कैरियर हो, अच्छा अच्छा बेहतर करें। और उस चक्कर में क्या हुआ कि अधकचरी अंग्रेजी लोगों ने सीख ली। वो ना तो उनके मातृभाषा वो सीख पाए, ना वो अंग्रेजी सीख पाए, और वो बीच में फंस गए। आप उनको दस लाइन का एक एप्लीकेशन लिखने बोल दीजिए अंग्रेजी में, देख लीजिए कि उसकी क्या हालत है। लेकिन अगर वही बच्चा असमिया में या हिंदी में, जो भी उसकी मातृभाषा है, अगर वह उसमें आवेदन लिखेगा तो निश्चित रूप से शुद्ध आवेदन वो लिखेगा। तो ये जो अंग्रेजी का एक जो ग्लैमर, आपने बहुत सही कहा कि एक ग्लैमर हो गया है।
कि थोड़ा सा अंग्रेजी में बोलने में और थोड़ा सा ओठ को घुमा के बोलने में, स्टाइल में बोलने में लोगों को लगता है कि हम ज़्यादा बेटर हैं, ज़्यादा स्मार्ट हैं, ज़्यादा मैच्योर्ड हो गए हैं। ऐसा सच नहीं है। आज अपने देश में ही देख लीजिए, अंग्रेजी जानने वाले कितने लोग हैं। आप गांव में चले जाइए और वहाँ पर आप अंग्रेजी में बहुत अच्छी अंग्रेजी, क्लासिकल अंग्रेजी में बोलिए, ढकुआ खाना में चले जाइए, किसी इस तरह के गांव में चले जाइए, नलवाड़ी के किसी अंदर के चर इलाके में चले जाइए, आप वहाँ अंग्रेजी बोलिए, देखिए आपकी बात कितने लोग समझते हैं। आप असमिया बोलेंगे तो सब समझेंगे, हिंदी बोलेंगे तो ज़्यादातर लोग समझ जाएंगे, लेकिन वहाँ पर अंग्रेजी कितने लोग समझते हैं।
जी रविशंकर रवि जी, ऐसे में ये भी कहा जाता है कि अगर ये नैरेटिव सेट हो गया कि सिर्फ और सिर्फ कोलोकियल लैंग्वेजेस, हालांकि यहाँ पे डिबेट वो तो है नहीं कि कोलोकियल लैंग्वेजेस सीखना चाहिए या फिर अंग्रेज़ी सीखना चाहिए, लेकिन क्योंकि आपने इस बात की जिक्र की तो ये अगर नैरेटिव सेट होता है कि अगर आ, आ, मतलब पूरी जो पाठशाला है सबको पहला जो इम्पोर्टेंस है वो अपनी कोलोकियल या फिर अपने क्षेत्र के लैंग्वेज को देना चाहिए, अगर ये नैरेटिव सेट होता है तो कहीं ना कहीं संकीर्ण क्षेत्रवाद का मुद्दा भी आ जाता है कि बहुत ज़्यादा संकीर्ण होने से जो कैरियर करियर अगर नहीं आगे बढ़ पाता या फिर आप अगर खुला नहीं हो पाते, आपका कॉन्फिडेंस लेवल अगर नहीं बढ़ पाता, तो उस हिसाब से लोगों को इतना नहीं लुभाता ये नैरेटिव। क्या कहेंगे आप?
नहीं, अभी देखिए जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति बनी है उसका तो बेसिक जोर इसी बात पर है। और ये जो त्रिभाषी जो फार्मूला है वो क्या है कि हम अपनी मातृभाषा पढ़ेंगे, देश के संपर्क की भाषा पढ़ेंगे और एक कोई और भाषा हम पढ़ेंगे। अब आ, आप अपनी मातृभाषा पढ़िए, चूँकि आपको पूरे देश को जानना और समझना है, आपको संपर्क करना है आम लोगों से, तो देश में संपर्क की भाषा हिंदी ही है। हिंदी के अलावा देश में और कोई है कोई है हाँ, और फिर आप अंग्रेजी सीखिए।
जी, क्योंकि आपने त्रिभाषी थ्री लैंग्वेजेस फॉर्मूला के बारे में कहा है, उस पर थोड़ा सा प्रकाश डालिए कि उत्तर पूर्वी भारत में खास तौर से और दक्षिण भारत में भी, फिर से मैं कहना चाहूंगी कि रीजनल लैंग्वेज और हिंदी के बीच थोड़ा सा ताना खींची तो रहता ही है।
आ, नहीं, ये हिंदी और क्षेत्रीय भाषाओं के साथ खींचा खींची नहीं है। एक्चुअली ये जो बीच में दिमाग में डाल दिया गया ना कि हिंदी उनका हक मार रही है, हक मार रही है अंग्रेजी, लेकिन वो दिमाग में भर दिया गया कि हिंदी हक मार रही। आप बताइए ना, आज जिन लोगों ने हिंदी सीखी है, जो जिनकी मातृभाषा हिंदी नहीं है, उनके कैरियर में कितना बड़ा योगदान मिला है।
जी,
आ, मैं तो ट्रांसलेशन की कक्षाओं में जाता हूँ, कोइराला जी भी ट्रांसलेशन की कक्षाएं करवाते हैं।
जी।
आप उसमें देखिए ज़्यादातर बच्चे अहिंदी भाषी हैं और जब उनको अनुवाद का डिप्लोमा कोर्स मिलता है और वो वह डिप्लोमा उनको उनके कैरियर में कितनी मददगार है। आप उत्तर भारत के तमाम केंद्र सरकार के कार्यालयों में जाइए, ज़्यादातर लोग आपको पूर्वोत्तर के अहिंदी भाषी बच्चे मिलेंगे जो हिंदी अनुवाद का काम कर रहे हैं, इसलिए कि हिंदी में कैरियर भी है।
जी
दूसरी बात जो आपने कही, मैं ये कह रहा हूँ कि आपको अगर हम हिंदी को विश्व की भाषा बनाना चाह रहे हैं तो हमको तो पहले जो हमारी जो नींव है उसको भी साथ में मजबूत रखना होगा। मैं मॉरिशस में पिछले समय विश्व हिंदू सम्मेलन में गया था सरकार के प्रतिनिधि की तरह, और वहाँ मैंने देखा कि किस किस तरह से लोग पूरे चाइना के प्रतिनिधि वहाँ पर थे, रूस के प्रतिनिधि थे, अमेरिका से लोग आए थे, सुषमा जी वहीं पर थी उस वक्त, और ये उनका अंतिम वह कार्यक्रम था।
तो हिंदी को लोग विश्व भाषा के तौर पे स्वीकार करने की कोशिश कर रहे हैं और ये पहल शुरू हो गई है।
नहीं, अब स्वीकार कर रहे हैं तो वो कोई सहानुभूति या दया करके नहीं कर रहे हैं, स्वीकार, हाँ स्वीकार इसलिए कर रहे हैं कि उनको ज़रूरत महसूस हो रही है।
जी, इसकी महत्व को समझ के। जी जी
भारत इतना बड़ा बाजार है और तमाम जो अंतर्राष्ट्रीय कंपनियां हैं उनको उत्पाद भारत में बेचना है, तो वो चाहते हैं कि उनके लोग हिंदी सीखें ताकि वो भारत आएं, भारत की ज़रूरत को समझें, भारत के स्वाद को समझें और उसके अनुकूल वो अपनी रणनीति बना सकें।
जी जी जी, बहुत बहुत धन्यवाद। बहुत ही तथ्य संपन्न और महत्वपूर्ण टिप्पणी आप, आपकी ओर से आ रहा है। इस विषय में हम और विस्तार से बात करेंगे, विश्लेषण करेंगे, लेकिन फिलहाल लेंगे छोटा सा ब्रेक। ब्रेक के बाद वापस लौटेंगे, देखते रहिए विश्लेषण। ब्रेक के बाद वापस लौटेंगे और बद्री यादव जी सीधा सीधा आपकी ओर रुख करेंगे। जिस तरह से हमने कहा कि अपनी उत्पत्ति के बाद हिंदी लगातार समृद्ध होती जा रही है और इसका उपयोग भी बढ़ता जा रहा है। सोशल मीडिया और जो अन्य प्लेटफॉर्म है उसमें भी हिंदी का उपयोग बढ़ रहा है। लेकिन आप एक राजभाषा अधिकारी हैं, Assam में भी आप इंस्पेक्शन या दूसरे मॉनिटरिंग से लेके एग्जीक्यूशन हर चीज़ में आप, आपका एक, एक रोल रहा है, एक भूमिका रही है। तो मॉडर्न असमीज जो, जो काम है और असमीज क्लासिक्स जो है, Assam के जो, Assam के जो साहित्य है उसको हिंदी में ट्रांसलेट करने के लिए, क्योंकि Assam के लोग, हम अगर Assam की ही बात करें कि Assam के लोगों में एक, एक खुन्नस सी है कि हमारे जो महापुरुष शंकरदेव है, शंकरदेव जी है, उनके बारे में या, या फिर लाचित बोरफुकन के बारे में भारत के दूसरे प्रांतों में लोगों को इतना नहीं पता है। तो असमिया साहित्य को, असमिया सभ्यता को या फिर असमिया भाषा को हिंदी में ट्रांसलेट करने की ओर राजभाषा अधिकारी होने के नाते कितना काम हुआ है, कितना काम बाकी है और क्या क्या सोच है?
मैडम, भाषा बहता नीर है और ये जनमानस की भाषा होती है। सारी भाषाएं महत्वपूर्ण होती हैं। जहाँ तक असमिया भाषा की बात यहाँ आती है तो यहाँ के श्रीमंत शंकर देव जी ने असमिया साहित्य में तमाम रचनाएं की। वो Assam से पूरे देश भर में घूमे, देशाटन किए और घूम घूम करके वे भाषा का भी अध्ययन किए, तमाम भाषाओं को अपनाए। मैथिली भाषा, हिंदी भाषा, असमिया भाषा, बांग्ला भाषा इत्यादि अनेक भाषाओं के जानकार थे। और न सिर्फ शंकर देव जी, इसके अलावा अनेक माधव देव वगैरह वगैरह।
जी, जी।
और यहाँ पर Assam में राष्ट्रभाषा प्रचार समिति है जो कि वर्धा की संस्था है, बहुत ही अच्छा काम की है यहाँ Assam के लोगों को हिंदी में शिक्षण प्रशिक्षण देने के लिए।
जी, अनुवाद के बिना तो विश्व स्तर पर या फिर अ, समाज के हर वर्ग तक असमिया भाषा, संस्कृति, सभ्यता का पहुंच पाना नामुमकिन सा है।
और जी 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 जी।
तो अनुवाद के ओर कितना काम?
तो अनुवाद में काफ़ी काम हुए हैं। और आज अगर हम ये कहें कि पूरा Assam अपने आप में अनुवाद हो गया है। क्या असमिया से हिंदी, क्या हिंदी से असमिया, क्या असमिया भाषा से अन्य भाषाओं में। आज हमारे संविधान की आठवीं अनुसूची में बाईस भाषाएं हैं, तो उसमें से मुझे लगता है पूर्वोत्तर क्षेत्र विशेष रूप से Assam एक ऐसा राज्य है जहाँ पर दस बारह दस बारह भाषाएं जानने वाले लोग मिलेंगे और विभिन्न भाषाओं में अनुवाद कर रहे हैं। तो असमिया साहित्य अपने आप में एक बहुत ही समृद्ध साहित्य है, लेकिन असमिया साहित्य से हिंदी में काफ़ी अनुवाद हुआ है। रामायण का अनुवाद हुआ है, गीता, श्रीमद् भगवत गीता का अनुवाद हुआ है। और ये कहा जा सकता है कि जो असमिया भाषा है वह संस्कृत से ही आई है। मुख्य रूप से Assam में असमिया, बांग्ला, हिंदी, नेपाली इत्यादि भाषाएं काफ़ी प्रचलित हैं। तो असमिया, बांग्ला, उड़िया तीनों सगी बहनें हैं, तीनों संस्कृत के माध्यम से आए हैं। संस्कृत से पाली भाषा, पाली से प्राकृत, फिर असमिया भाषा। तो आज असमिया मूल के लोगों को हिंदी में वार्तालाप करने के लिए, हिंदी में कोई साहित्य की रचना करने के लिए, हिंदी में कोई व्याख्यान देने के लिए, हिंदी में पठन पाठन करने के लिए, हिंदी में रिसर्च करने के लिए किसी तरह की दिक्कत नहीं है। और मेरा मानना तो ये है कि Assam एक ऐसा अद्भुत राज्य है पूरे देश में कि Assam की बराबरी शायद कोई नहीं कर सकता। अभी पिछली बार भी यहाँ पर इस तरह की चर्चा पर चर्चा हुई थी, उसमें एक विद्वजन ने बताया था कि हिंदी भाषी लोग ज़्यादा से ज़्यादा एक या दो भाषाएं जानते हैं, तीन भाषाएं जानते हैं, लेकिन Assam एक ऐसा राज्य है जहाँ पर दस बारह भा दस बारह भाषाएं जानने वाले लोग आपको मिलेंगे। और जैसा कि आप जानते हैं कि Assam संस्कृत से निकली हुई है, बांग्ला संस्कृत से निकली हुई है, उड़िया संस्कृत से निकली हुई है और सारी की सारी भाषाएं यहाँ पर लोगों के जनमानस में छाई हुई है।
जी।
तो असमिया बहुत ही समृद्ध भाषा है। असमिया अपने आप में मजबूत है, किंतु एक बात मैं ज़रूर कहना चाहूँगा।
अनुवाद अनिवार्य है, वो आप कहना चाहते हैं।
जी।
जी कोइराला साहब, आपसे लेंगे इस बात पर टिप्पणी लेंगे। जैसा कि हमने पहले भी कहा है कि सोशल मीडिया में हो, पत्र पत्र के तौर पे हो या न्यूज़पेपर्स के तौर पे हो, गैजेट्स के तौर पे हो, हिंदी भाषा का प्रयोग तो बढ़ा है, लेकिन आपसे पूछना चाहेंगे कि ख़ास तौर से उत्तर पूर्वी भारत में असमिया मूल के जो लोग हैं या फिर मैते मूल के जो लोग हैं, नागा मूल के जो लोग हैं, वो लोग वैश्विक तौर पे हिंदी से ज़्यादा जुड़ पाएँ, इसके लिए अनुवाद कितना ज़रूरी है?
ये तो निश्चित रूप से बहुत ज़रूरी है अनुवाद, क्योंकि अनुवाद दो भाषाओं के बीच का एक सेतु का काम करता है और बिना अनुवाद के हम दूसरी भाषा को समझ नहीं सकेंगे, जान नहीं सकेंगे। और चाहे वो मणिपुरी से असमिया में हो, असमिया से हिंदी में हो, हिंदी से नागामीज़ में हो इत्यादि, तो अनुवाद की यहाँ जो भूमिका है बहुत बड़ी है। लेकिन मुझे जैसे कि महसूस होता है कि अभी उत्तर पूर्वी क्षेत्र में अगर हम लोग अनुवाद की स्थिति को देखें तो असमिया भाषा से हिंदी में सबसे ज़्यादा अनुवाद हुए हैं, लेकिन दक्षिण भारत के तुलना में बहुत कम हुए हैं।
जी।
मैंने दक्षिण के जो डेटा निकाला था तो मुझे लगा कि वहाँ 2000 से भी ज़्यादा साहित्य का बिल्कुल हिंदी भाषा में अनुवाद किया गया है और ये तमिल, तेलुगु इत्यादि के प्रसिद्ध साहित्य है। असमिया का भी मैंने डाटा खोज कर निकाला तो मुझे ऐसा लगा कि यहाँ चार पाँच सौ से ज़्यादा अनुवाद नहीं हुए हैं। इसका कारण अलग है, क्योंकि अनुवाद करने वाले लोगों की कमी है। जो अच्छे अनुवादक थे अब ये नहीं रहे और अभी जो अनुवादक निकल रहे हैं ये अनुवाद कार्य की तरफ ज़्यादा रुख नहीं कर रहे हैं, केवल डिप्लोमा और सर्टिफिकेट लेकर नौकरी मिल जाए इस पर उनका ज़्यादा ध्यान रहता है। अब एक संस्कृति को, एक समाज को अनुवाद के जरिए दूसरे समाज में पहुंचाने के लिए आ, बिल्कुल समर्पित व्यक्ति की ज़रूरत होती है। यहाँ एक नाम लेना चाहूँगा, नवारुण वर्मा जी, जिन्होंने महापुरुष शंकरदेव और माधवदेव के कीर्तन घोषा, बरगीत से लेकर तमाम साहित्य का अनुवाद हिंदी में किया और ये काफ़ी प्रसिद्ध भी हो गए। उसके अतिरिक्त उन्होंने जो हमारे दूसरे साहित्य जैसे उपन्यास, कविता, कहानियों का भी डॉक्टर वीरेंद्र कुमार भट्टाचार्य, लोकनाथ भराली इत्यादि के साहित्य का भी हिंदी में अनुवाद किया। उसके बाद मैं देखता हूँ कि थोड़ा सा काम दिनकर कुमार जी ने किया है और दिनकर कुमार जी के हालांकि ज़्यादा से ज़्यादा काम कविता पर हुए हैं, लेकिन टेक्निकल लिटरेचर का जो अनुवाद या क्लासिक लिटरेचर का अनुवाद तब से लगभग छूट सा गया है।
जी।
इसीलिए मैं ऐसा समझता हूँ कि जितने लोग अभी अनुवाद पढ़कर निकल रहे हैं उनको इस लाइन पर अपना हाथ रखना चाहिए।
जी।
अगर Manipur में कोई एक अच्छा साहित्य है उसको हम लोग असमिया में ला सके और या हिंदी में ले जा सके तो वो देश के लिए ज़्यादा काम में आएगा और मणिपुरी संस्कृति, भाषा इत्यादि को हमारे दूसरे प्रांत के लोग समझ जाएंगे।
जी।
और इसी तरह असमिया में भी या <clears throat> कार्बी में भी या अन्य भाषाओं में भी पूर्वोत्तर के इन सभी साहित्य को हमारे राष्ट्रीय धारा में ले आने की बड़ी बड़ी ज़रूरत है और साथ ही साथ वो प्रादेशिक साहित्य के साथ भी एक समन्वय करे, ऐसा मैं समझता हूँ। इसलिए हमारे युवाओं को ये प्रेरणा देने की ज़रूरत है कि ये कम से कम इस तरह के कामकाज अपने जीवन में एक बार कम से कम करके देखें, तब इस अनुवाद को पढ़ने का भी कोई अर्थ भी समझ में आता है।
जी।
अन्यथा केवल डिग्री लेकर नौकरी करने से बात नहीं बनती है, बात तो वहीं रह गई है ना जहां हमने छोड़ा था।
जी।
इसलिए मैं हर एक विद्यार्थी से ये अनुग्रह करता हूँ या अनुरोध भी करते रहता हूँ कि भाई आप लोग अच्छे अच्छे साहित्य जो हमारे आसामीज़ में है या बांग्ला में है, अन्य भाषाओं में आप लोग अनुवाद कीजिए, पब्लिकेशन का काम हम लोग करेंगे। इस तरह लास्ट दस सालों में हमने काफ़ी पब्लिकेशन कराया है अच्छे साहित्यों का, लेकिन इतना तो धन संपत्ति है नहीं कि हम लोग करा पाए। लेकिन सरकार से भी हमारी एक गुजारिश रहती है कि वो एक अनुवाद के लिए एक एकेडमी तैयार करे ताकि जितने अनुवाद नॉर्थ ईस्ट में किए जाए वहाँ तमाम लोग काम भी करेंगे और नॉर्थ ईस्ट का पूरा साहित्य उससे उसके ज़रिए राष्ट्रीय धारा में पहुँच जाएगी। इस तरह के एक एकेडमी की ज़रूरत बहुत दिनों से हम लोग महसूस कर रहे हैं और एकेडमी अगर बन जाती है तो नॉर्थ ईस्ट का काम काफ़ी आगे बढ़ जाएगा। लेकिन फिर भी हम लोग दक्षिण भारत में अभी तक जितना काम हुआ है उतना काम अभी तक नहीं कर पा रहे हैं। ये काफ़ी चिंतनीय बात है।
जी, बहुत जी, बहुत ही तात्पर्यपूर्ण अपील भी लगाई है आपने इस मंच से।
लेकिन
मैं इसके बाद रुख करना चाहूँगी त्रिवेदी जी, आपकी ओर हम रुख करना चाहेंगे क्योंकि अनुवाद का जिक्र निकला है और कोईराला साहब ने कहा भी है कि तमिलनाडु या फिर दक्षिण भारत के कई ग्रंथों का अनुवाद हिंदी में हुआ है और इस क्षेत्र में शायद बॉलीवुड का भी खासा एक प्रभाव और एक एक भूमिका रही है क्योंकि बहुत सारी फिल्में जो है तमिलनाडु या फिर दक्षिण भारत के बहुत सारे फिल्में अब हिंदी या फिर बॉलीवुड में भी बनाए जा रहे हैं। तो भारत सरकार और विदेश मंत्रालय की अगर हम बात करें, गृह मंत्रालय की अगर हम बात करें, हिंदी के प्रचार और प्रसार के ओर बहुत बेहतरीन काम तो कर रहे हैं। मॉरिशस में भी विश्व हिंदी सचिवालय को बनाया गया है, लेकिन हिंदी को यूनाइटेड नेशंस यानी कि संयुक्त राष्ट्र महासभा में आधिकारिक भाषा बनाने की ओर कितना कुछ बाकी है, आप क्या कहेंगे?
अभी एक लंबा सफ़र है इस मामले में अगर देखा जाए तो। इसमें दो तरह की बात, एक तो कोष बहुत बड़ा चाहिए, जो संयुक्त राष्ट्र संघ की भाषा होती है उनके लिए जो तकनीकी समर्थन चाहिए, क्योंकि वो तत्काल अनुवाद हो जाना चाहिए, फिर उस तरह से उसका प्रकाशन अगर किया जाना है तो प्रकाशन होना चाहिए। ये हाँ, ये विचित्र, चूंकि भारत की जनसंख्या,
लेकिन चौथी सबसे ज्यादा बोलने वाली भाषा विश्व में, लेकिन ये मर्यादा, ये जो दर्जा है वो नहीं मिल पा रहा है।
हाँ, दर्जा तो इस दो कारणों से नहीं मिल रहा है। एक तो इसलिए नहीं मिल रहा है कि हमारे पास समर्थन नहीं है।
जी। जी।
दूसरा, इस मामले में भी सरकार की गति थोड़ी धीमी है, जो मेरी जानकारी है वो इसलिए कि तकनीकी दृष्टि से भी हिंदी को समर्थ किया जाना है।
आपको देख के आश्चर्य होगा कि जब कभी आप अनुवाद पर जाएंगी तो आप जब देखेंगे तो आपको इतना बुरा लगेगा कि अंग्रेजी से जब हिंदी अनुवाद का, मशीनी अनुवाद का प्रयास किया जाता है तो वहाँ जो अनुवाद बड़ा बीभत्स टाइप का और कभी-कभी तो बड़ा हास्यास्पद अनुवाद होता है।
हम्म।
जैसे आप एक पात्र हैं तो हो सकता है कि पात्र के लिए अंग्रेजी में कोई वेसल शब्द आ जाए कि you are a good vessel. तो अब पात्र का वेसल भी होता है और पात्र का कुछ आपकी योग्यता भी होता है, you are fit for the job, you are worthy for a job.
जी।
तो ऐसा जो हिंदी, देखिए मैं इस मंच से बहुत स्पष्ट शब्दों में हिंदी से जुड़े और काम करने वाले लोगों को ये ध्यान दिलाना चाहता हूं कि हिंदी का को विश्व भाषा और राष्ट्रभाषा और तमाम बनाने की बात तो हो रही है, लेकिन करेगा कौन?
जी।
करने वाले लोगों में निष्ठा का घनघोर अभाव है। तो मैं जो कह रहा था कि जो हिंदी का कारपोरा विकसित होना चाहिए, अभिव्यक्तियों का जो विकास होना चाहिए ताकि एक शब्द का अनुवाद अंग्रेजी में आए तो हिंदी में आए तो हिंदी में वही अभिव्यक्ति आवे, उल्टी पुल्टी ना आए।
जी।
इसके लिए जो बहुत ही काम करना है, पीछे से तकनीक को समर्थन देना है, वह कार्य मोटा मोटी हुआ नहीं है। भारत सरकार ने भी एक बहुत बड़ी पहल की है और वो पहल बहुत कारगर पहल है। इस मंच पर हम उस बात की चर्चा करना चाहेंगे।
जी बिल्कुल।
भारत सरकार ने क्या किया कि स्मृति पर आधारित अनुवाद का एक बहुत बड़ा प्रकल्प लिया जिसको कंठस्थ उसने नाम दिया। हुआ कि ये अनुवाद जो होता था हिंदी की शब्दावली को एक फिट कर दिया जाता था और अंग्रेजी की शब्दावली से उसको मिलान किया जाता था। अभी ऐसा हुआ कि नहीं, जितनी ज़्यादा से ज़्यादा अभिव्यक्तियां हों वो उपलब्ध करा दी जाएं हिंदी में और उसका अंग्रेजी। तो उसमें क्या हो रहा है कि आज की तारीख में अधिकांश अनुवाद लोग करके उसमें डाल रहे हैं, जिसको ग्लोबल एक विकसित कर रहे हैं स्टॉक। और मेरा विश्वास है उसके लिए सरकार का ये दूसरा चरण चल रहा है। और कंठस्थ अनुवाद ये स्मृति पर आधारित है, यानी आपने जो अनुवाद किया हुआ है अगर आप वैसा अनुवाद फिर चाहेंगे तो उसी में से आपको मिलेगा। तो एक बहुत बड़ा कार्य हुआ है और हमें पूरा विश्वास है कि इससे तकनीकी दृष्टि से भी हिंदी समुन्नत होगी। जहाँ तक बोलने वाली भाषा की बात है, भारत की जनसंख्या इतनी ज़्यादा है और भारत में और भारत के पड़ोसी देशों में हिंदी बोली जा रही है, तो ये तो भारत दुनिया की दूसरी तीसरी भाषा हमेशा ही रहेगी।
जी।
लेकिन इससे क्या होता है, हिंदी का जो वास्तविक अंग्रेजी, अंग्रेजी भारत में किसी की भाषा नहीं है, लेकिन अंग्रेजी का वर्चस्व आप अभी कह रही हैं कि अंग्रेजी का ग्लैमर है। ये क्यों है? अंग्रेजी का ग्लैमर इसलिए नहीं है कि अंग्रेजी बहुत मधुर भाषा है, अंग्रेजी का ग्लैमर इसलिए नहीं है कि अंग्रेजी भारत के कोने कोने में हमारी सहायक होती है, अंग्रेजी इसलिए कि अंग्रेजी के पास ज्ञान सूचना का अपार भंडार उपलब्ध है। हिंदी में जब तक ज्ञान और सूचना का अपार भंडार हम नहीं भर पाएंगे तब तक हिंदी ये कही जाएगी कि हिंदी बोली जाने वाली भाषा है, लेकिन ये वास्तविक जो हिंदी का जो जो महत्व होना चाहिए पूरी दुनिया में वो नहीं मिलेगा।
जी। जी बिल्कुल। रविशंकर रवि जी, आपसे हम टिप्पणी लेना चाहेंगे। अंग्रेजी भाषा और हिंदी भाषा में मिलाप की ओर अगर हम देखें, अब तो आ, हम सब जानते हैं कि अंग्रेजी भाषा में भी हिंदी का प्रयोग हो रहा है, जैसे अवतार हो या फिर योगा, इस जैसे जो शब्द है, तो उन शब्दों का प्रयोग अब अंग्रेजी भाषा में भी हो रहा है। तो क्या कहेंगे, कहीं ना कहीं ये इंक्लूसिवनेस हिंदी को लेके या फिर विश्व स्तर पे भी हम अगर देखें ग्लोबली, जैसे कि योगा हो, अवतार नाम नामक तो एक आ, आ, एक मूवी भी निकल गया है, तो विश्व स्तर पे हिंदी को एक पहचान मिली है या फिर हिंदी के साथ लोग जुड़ रहे हैं, people can reconnect, people can connect and reconnect. लोगों को समझ में आ रहा है कि अवतार मतलब क्या है, रीइंकार्नेशन या फिर अवतार।
आप देखिए, एक चीज़ सबसे पहले उस बात को मैं पूरी कर दूं। आपने जो कहा था कि संयुक्त राष्ट्र संघ की जो आधिकारिक भाषा है हिंदी बनने क्यों नहीं बन पाई है, दरअसल जो मॉरिशस में थे तो आदरणीय सुषमा जी, अब हमारे हम लोगों के बीच नहीं है, वो भी थी, उनसे ये सवाल किया गया। हिंदुस्तान के संपादक शशि शेखर भी थे और भी कई अखबारों के संपादक थे, तो उन्होंने कहा
आप भी मानेंगे कि टेक्निकल कॉन्स्ट्रेंट्स है?
नहीं, उसमें प्रॉब्लम क्या है, समस्या क्या है, कोष की जरूरत तो है, और अगर भारत वो सारा कोष दे भी दे तो उन्होंने कहा कि नहीं, संयुक्त राष्ट्र संघ का कहना है कि जो सदस्य देश हैं वो अपनी आबादी के अनुपात पर उस कोष को शेयर करेंगे, अंश उनका देना होगा। अब सारे देश समर्थन करने को तैयार हैं जो जितना चाहिए, लेकिन अब कोई दक्षिण अफ्रीका का देश है जिसको दूर दूर तक हिंदी से मतलब नहीं है, वो क्यों उस कोष में अपना अंश देगा? भारत ने यहाँ तक भी कहा कि आपका हिस्सा भी हम दे देंगे, लेकिन उनको ये लगता है कि पाँच साल के बाद अगर भारत ने हिस्सा देना बंद कर दिया तो फिर हम क्या करेंगे, आज अगर हमने हामी भर दी तो ये कुछ तकनीकी
नहीं, क्योंकि अपने दक्षिण अफ्रीका के बारे में आपने जिक्र किया, तो यहाँ पे दर्शकों को भी बता दें कि दक्षिण अफ्रीका में 14% लोग, 14% लोग हिंदी बोलते हैं।
बोलते हैं।
उस तरह से ऑस्ट्रेलिया में देखें तो 6% लोग, अमेरिका में देखें तो 12% लोग, कनाडा में भी 7% लोग और रशिया में 16% लोग। यहाँ तक कि अगर दर्शकों को भी बताया जाए कि आइसलैंड में भी हिंदी का प्रयोग होता है। तो उस हिसाब से देखा जाए कि इतने देशों में हिंदी जैसे एक कहीं ना कहीं हम इसको रीजनल भाषा भी कह सकते हैं, क्योंकि सिर्फ हिंदी मूल के जो राज्य है भारतवर्ष में, वहाँ पे ख़ास तौर से हिंदी का प्रयोग होता है। तो एक रीजनल और एक language which is just confined to one belt, a mainstream language that is just confined to one belt, वो पूरे विश्व में प्रयोग हो रहा है। तो एक्सेप्टेंस दूसरे देशों से एक्सेप्टेंस और वोटिंग क्यों नहीं मिल पा रहा है?
नहीं, वोटिंग के लिए लोग तैयार हैं, वो कोष देने को तैयार नहीं है।
और उसके लिए वो वही एक सबसे बड़ी तकनीकी बाधा जो है हिंदी को आधिकारिक भाषा के रूप में। हालांकि भारत के प्रयासों से ये हुआ कि जो संयुक्त राष्ट्र संघ की जो विज्ञप्तियां निकलती हैं, उनका जो अपना एक रेडियो है और उसमें हिंदी में कार्यक्रम होते हैं और उनका जो वेबसाइट है उसमें हिंदी में सूचनाएं आ रही हैं। इतना कुछ भारत के प्रयासों से हुआ है, लेकिन चूंकि वो संयुक्त राष्ट्र संघ है तो जब तक जो सदस्य देश हैं वो उसमें फंड में, कोष में अंश नहीं देंगे, उसके लिए राजी नहीं होंगे, ये एक सबसे बड़ी तकनीकी।
जी।
हालांकि सुषमा जी ने ये भी भरोसा दिलाया था उस समय कि हम इसके लिए भी लगातार प्रयास कर रहे हैं और लगते लगते कोई ना कोई रास्ता तो तलाश लेंगे।
जी, तो प्रयास कंसिस्टेंट होना चाहिए।
अब तब जो दुर्भाग्य यह है कि वो नहीं रही। अब उसके बाद भारत सरकार अपने ढंग से फिर से कुछ योजना बनाएगी, नए ढंग से। हम हम लोग उम्मीद करते हैं कि कुछ ना कुछ तो अच्छा ही होगा।
चलिए, भारत सरकार का जिक्र निकला है तो बद्री यादव जी आपकी ओर वापस रुख करेंगे और हम इस मंच पर अब आ, हमारा कार्यक्रम खत्म होने वाला है, we are running short of time, तो आपसे लेंगे इस मंच से हिंदी भाषा का प्रचार और प्रसार की ओर, इस मंच से आप क्या अपील करना चाहेंगे, क्या मैसेज देना चाहेंगे, क्या वार्ता प्रेरित करना चाहेंगे अंत में संक्षेप में?
मैं यही कहना मैं यही कहना चाहूँगा, जैसे कि हिंदी हमारी प्राचीन भाषा संस्कृत से निकली हुई है, तमाम राज्य हैं वहाँ की भाषाएं हिंदी से मिलती जुलती हैं। अभी नई शिक्षा नीति आई है, उसमें हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इसको लॉन्च किया था। तो नई शिक्षा नीति में यह है कि सभी राज्यों में वहाँ की जो स्थानीय भाषा उसके माध्यम से पठन पाठन हो, उसके बाद हिंदी का पठन पाठन हो, फिर अंग्रेजी का भी, और जितनी भी भाषाओं का पठन पाठन होगा, कोई भी भाषा का नुकसान नहीं होगा, बशर्ते प्राथमिक स्तर पर हमें अपनी क्षेत्रीय भाषाओं में पठन पाठन करना होगा।
जी।
उसके बाद जहाँ तक हिंदी की बात है, हिंदी एक सहज भाषा है, आम जनता की भाषा है। आप पूरब से पश्चिम, उत्तर से दक्षिण कहीं भी जाएंगे तो किसी भी व्यक्ति से आप बात करेंगे तो आसानी से समझ सकेगा। तो हिंदी एक ऐसी भाषा है जो पूरे देश में अपना प्रमुख स्थान बना चुकी है। अब विश्व में भी आप जानते हैं, विश्व में अनेक यहाँ से मजदूर गए, डॉक्टर गए, इंजीनियर गए और यहाँ की भाषा लेकर के गए। आप जैसा कि जनगणना करते हैं, हम अपने देश की जनगणना करिए या विश्व की जनगणना करिए, उसमें हिंदी बोलने वालों की संख्या, हिंदी जानने वालों की संख्या काफ़ी है। तो आज अगर हम देखें हिंदी का जो दो रूप है, एक बोलने वाला, दूसरा लिखने वाला। तो बोलने वाले की संख्या जब इतनी ज़्यादा है, आज बोलेगा तो कल लिखेगा, आज लिखेगा तो कल उसका प्रचार प्रसार और बढ़ेगा। तो आज जबकि भारत सरकार हिंदी के प्रचार प्रसार के लिए काफ़ी हद तक प्रयास कर रही है, हमारे प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में केंद्रीय हिंदी समिति का गठन हुआ है, हमारे गृह मंत्री महोदय की अध्यक्षता में केंद्रीय संसदीय राजभाषा समिति का गठन हुआ है। संसदीय राजभाषा समिति पूरे देश में घूम घूम करके केंद्रीय सरकारी कार्यालयों का निरीक्षण करती है। हमारे देश में आठ क्षेत्रीय कार्यान्वयन कार्यालय है। पूर्वोत्तर क्षेत्र में गुवाहाटी में एक कार्यालय है जिसका प्रमुख मैं हूँ। पूरे जितने भी आठ राज्य हैं, हम लोग जगह जगह घूम घूम करके केंद्रीय सरकारी कार्यालयों, बैंकों, उपक्रमों में निरीक्षण करते हैं। वहाँ पर जाते हैं तो पाते हैं ऐसा कोई कार्यालय नहीं है जहाँ पर हिंदी जानने वाले नहीं हों। मैं एक छोटा सा एग्जाम्पल देना चाहूँगा।
जी।
ग्राम स्वराज योजना के तहत जब 15 अगस्त को माननीय प्रधानमंत्री महोदय को कुछ घोषणा करनी थी तो वहाँ पर जो इतने सीनियर अधिकारी थे उनको सबको गांव में भेजा गया। वो लोग जन अभियान शुरू किए, लोगों के साथ मीटिंग किए। जब वार्तालाप शुरू किए इंग्लिश में तो वहाँ से मुश्किल से दो या तीन परसेंट लोग उस बात को समझ पाए थे। फिर लोगों से पूछे, फीडबैक लिए कि आप लोग कितना समझे। उन्होंने बोला बिल्कुल नहीं। तो बोले आपको कौन सी भाषा में आपको बताने से ज़्यादा सुविधाजनक होगा, या तो मेरी भाषा या तो हिंदी। फिर यहाँ की भाषा वो जानते नहीं थे, फिर हिंदी भाषा का प्रयोग किए तो सारे के सारे लोग उस पर अच्छा रिस्पांस दिए। तो आज हिंदी जो कि स्थानीय भाषा से ही मिलती जुलती है, सब एक दूसरे के साथ लिंकअप है, अनुवाद की भाषा जो बनी हुई है, कंठस्थ अनुवाद जो आया ही है।
जी जी।
तो इस तरह से आज हिंदी अपने देश के साथ साथ पूरे देश में, विश्व में बहुत तेज़ी से आगे बढ़ी।
चलिए, इस हिसाब से हिंदी भाषा जो है पूरे देश में संपर्क सूत्र और अखंड भारतवर्ष की नींव के तौर पे उभर के आए। इस मंचा के साथ चारों PANELIST को इस विश्लेषण, इस महत्वपूर्ण और तात्पर्यपूर्ण विश्लेषण में भाग लेने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और आज विश्व हिंदी दिवस इस पावन अवसर पर, इस शुभ अवसर पर आप सबको अभिनंदन, आप सबको शुभकामनाएं। अगले बुधवार को एक बहुत ही महत्वपूर्ण विषय के साथ हम वापस लौटेंगे। आज के लिए इतना ही। नमस्कार, शुभ रात्रि।